अक्ट्रिस अलाया फरनीचर वाला की अभी एक ही फिल्म रिलीज हुई है लेकिन महज एक फिल्म से ही लोगों पर उन्होंने अपनी चाप छोड़ दी है अलाया हर किसी की फेवरेट बन चुकी है सोचल मीडिया पर वो खोब चाही रहती है बता दें कि अलाया अकसर अपनी वीडियो और फोटो से भी लाइम लाइट में बनी रहती है वहीं अब उन्होंने कैसी वीडियो शेयर कर दी है जिसे देखने वालों की पसीने चूट रहे है मौल जीव में छुटिया वनाने पहुची अलाया फरनीचर वाला इस बार समंदर के नारे योगा करते देखी है वो भी बिकनी में आज की अक्टरेस अपनी फिटनेस को लेकर कितनी आक्टिव रहती है ये तो हम सभी जानते है मौका मिलते ही वो वरक आउट करना शुरू कर देती है अलाया फरनीचर वाला भी अपने फिटनेस उटीन को पूरी गंभीरता से लेती है और उसे फॉलो करना बलकुल नहीं भूलती चिप में पसीना बहाने से लेकर योगा के जरीये मन को श्रांत रखने तक अलाया हर काम करती है लेकिन लगता है कि योग की अलाया इसकदर दिवानी है कि मौल्टी में वरकीशन मनाने गई और आक्टरिस वहाँ भी योगा से खुद को दूर नहीं कर पाई इसलिए बिकनी पहने ही वो समंदर किनारे चुल कर रही है अलाया ने अचानक से योगा करना शुरू किया तो लोग दीखते ही रहे गए अलाया ने इंस्टेग्राम पर एक तस्वीश शेयर की है जिसमें वो बिकनी पहने योगा आसन करती हुई देख रही है बता दें कि अलाया पनीच और वाला पूजवा बेदी की बेटी है और कबीर बेदी की नातिन है जो बॉलिवुद में इस वक्क खूब काम कर चुके है और अब बारी है उनके तीसरी पीडी की आक्टिंग में नाम कमाने की आपको बता दें कि अलाहा ने आक्टिंग सीखी है इसके अलावा वो डाउंस वोक आउट के जरिये खुद को बॉलिवुड के लिए और भी जादा पॉफिक बना रही है बात करें उनके फिल्मों की तो उन्होंने जवानी जानेमन से डेबिय किया था जिसमें वो सैफ अलिखान की बेटी के रोल में दिखी थी तो वहीं अब वो यूटर्न में नजर आने वाली है तो उसमें कार्तिकरन के अपोज़र्ट उन्हें कास्ट किया गया है तो वहीं ये फिल्म बता दें कि ये साउट मूवी यूटर्न की हिंदी रीमेक है वेल दोस्तो आप अलाय फरनीचर वाला के तस्वीर हमारे इस वीडियो के जरीए भी देख सकते हैं जहां नेट पर समंदर के बीच ओबीच खड़े होकर अलाय फरनीचर वाला शानदार अंदास में योगा कर रही हैं तो दोस्तो आप हमें कॉमेंट करके जरूर बताएं कि आपको अलाय फरनीचर वाला की ये वीडियो कैसे लगी और इस पर आपका क्या कहना है